स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Rastogi coaching में। यूपी बोर्ड से एक नई नोटिस को जारी कर दिया गया है। देख सकते हैं क्या नोटिस आया हुआ है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद ने फाइनल किए केंद्र, तो सेंट्रल लिस्ट जो है फाइनल कर दिया गया है। और अगला खबर देख सकते हैं, फरवरी में शुरू हो सकती हैं यूपी बोर्ड की परीक्षा। तो मतलब फरवरी में किस तारीख से बोर्ड परीक्षा होगा, आज के इस वीडियो में चर्चा किया जाएगा। और यहाँ देख सकते हैं सेंट्रल लिस्ट मतलब कितने विद्यालयों पर परीक्षा होगा। पूरे उत्तर प्रदेश में आठ हज़ार सात सौ बावन केंद्र बनाए गए हैं। केंद्रों पर होगी यूपी बोर्ड की हाई स्कूल और इंटर की परीक्षा। टोटल जो सेंटर बना है आठ हज़ार सात सौ बावन सेंटर बने हुए हैं। और ये खबर जो है प्रयागराज से खबर को प्रकाशित किया गया। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद यूपी बोर्ड ने प्रायोगिक परीक्षा की तिथि जारी करने के अगले दिन यानी शनिवार को हाई स्कूल इंटरमीडिएट की परीक्षा 2023 के लिए परीक्षा केंद्र फाइनल कर दिए गए हैं। यह परीक्षा प्रदेश भर में आठ हज़ार सात सौ बावन केंद्रों पर कराई जाएगी। मतलब जो सेंट्रल लिस्ट जो फाइनल हो चुका है, यदि आप सभी विद्यार्थी सेंट्रल लिस्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है, वहाँ से जा करके आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं या गूगल में आप लोग सर्च कर सकते हैं यूपीएमएसपी उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद जो है इसकी वेबसाइट है, वहाँ से जा करके सेंट्रल लिस्ट को भी डाउनलोड कर सकते हैं। आगे देख सकते हैं हाई स्कूल और इंटरमीडिएट में मिलाकर कुल अंठावन लाख जो है परीक्षार्थी सम्मिलित होंगे। पहली बार की तुलना में इस बार परीक्षा केंद्रों की संख्या अधिक है। पिछले बार जो है जो आठ हज़ार सात सौ बावन केंद्र नहीं बने थे, उससे जो है कम संख्या जो है सेंट्रल लिस्ट बने थे, लेकिन इस बार कुछ संख्या जो है बढ़ा दिया गया है। बोर्ड सचिव दीपकांत शुक्ल ने बताया कि परीक्षा केंद्र जितना समिति की ओर से पहले ही प्रस्तावित किए गए थे, प्रस्तावित परीक्षा केंद्रों की सूची परिषद के वेबसाइट पर ऑनलाइन कर यूपी बोर्ड ने आपत्ति मांगी थी। एक बार तिथि बढ़ाने जाने के बाद कुल सत्रह सौ साठ प्रत्यावेदन मिले थे, जिसमें से ज़्यादातर आपत्तियां केंद्रों के दूरी को लेकर थी। तो बहुत से ऐसे सेंटर बने थे जहां जिनका सेंटर जो है बहुत दूर बन गया था, जिस विद्यालय का सेंटर दूर बना हुआ था वह आपत्ति दर्ज किया गया था और आपत्ति दर्ज करके जो उनको सेंटर को क्या किया गया था, बदल दिया गया था। आगे देख सकते हैं कि परीक्षा जो होने वाला है वह किस तारीख से होने वाला है। फरवरी में शुरू हो सकती है यूपी बोर्ड की परीक्षा। और यहाँ देख सकते हैं उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद यूपी बोर्ड प्रायोगिक परीक्षा एकेडमिक कैलेंडर तिथि से पहले कराने की घोषणा के साथ अब हाई स्कूल इंटरमीडिएट बोर्ड परीक्षा 2023 को लेकर ऐसा तैयारी करने में लग चुका है कि जिसमें 21 जनवरी से लेकर के 5 फरवरी के बीच में जो है प्रैक्टिकल का एग्जाम होने वाला है। तो 5 फरवरी का जब एग्जाम पूरा हो जाएगा उसके बाद से जो है इसकी लिखित परीक्षा जो है फरवरी में किया जाएगा। और ये फरवरी में जो परीक्षा चालू होगा और होली के होली से पहले जो है होली पर्व से पहले जो है हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की परीक्षा संपन्न करा लिया जाएगा। तो अभी इसका टाइम टेबल जारी नहीं किया गया, बहुत जल्द जो है इसका टाइम टेबल जो है जारी कर दिया जाएगा। लेकिन परीक्षा मतलब 16 फरवरी के बाद ही जो है परीक्षा संपन्न कराया जाएगा और मार्च में जो है 7 मार्च से पहले जो बोर्ड परीक्षा संपन्न हो जाएगा। मतलब यूपी बोर्ड की परीक्षा 16 फरवरी से लेकर 7 मार्च के बीच में ही परीक्षा होगा।
जल्द इसका टर्न टेबल जारी कर दिया जाएगा। तो ये यूपी बोर्ड से बहुत बड़ी अपडेट आया हुआ था। तो ये अपडेट आप सभी विद्यार्थियों को कैसा लगा, आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के पास शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।